जोति सास्त्र के अनुसार सावन में पड़ रहे सनी प्रदोस वरत का विशेश महतु बताया गया है सनी प्रदोस का व्रत सावन में करने से जहां सनी देव जनित कष्टों से आराम मिलेगा वहीं जिन जातकों के उपर सनिदेव की साड़े साती धाया या फिर महादसा चल रही है उन वेक्तिव को भी छुटकारा मिलेगा जानकारी के नुसार यदी किसी वेक्तिव पर सनिदेव की महादसा साड़े साती या फिर धाया चल रही है उनके द्वारा भगवान शीव को गंगा जल अर्पित कर उनकी अराधना करने से विशेश फल की प्राप्ति होगी रंडे सिर्दर सास्री ने लोकल 18 को क्या कुछ कहा है सुनिये वैसे तो जितने वर्थ होते हैं उनका बहुत महत्तो होता है प्रंदू जो स्रावन मास में सनी प्रदोस वर्थ का विशेश महत्तो होता है क्योंकि जैसा कि सास्त्रों में भी आया है हम कोई भी वर्थ करते हैं तो वरत का संपूर्ण फल प्राथ होता है और सनी प्रदोस का सनी प्रदोस वरत का तो विशेश फल प्राथ होता है और जिनके उपर सनी ग्रहे विपरित दिसा में होते हैं या ढईया चल रही है या और कोई हमारी महादजा चल रही है इस परकार सनी का हमारे उपर विपरित प्रभाव चल रहा है तो सनी प्रदोस के दिन ओम प्राम प्रीम प्रोम ससने इनमे इसकी एक माला का जाप साइंकाल के समय उस्य करें तो सनी प्रदोस के दिन इसका पुजागा बहुत बड़ा महत्त होता है और सनी ग्रह हमारे लिए अनुकूल हो जाते हैं क्योंकि ये निया प्रदोस का सनी प्रदोसवरत का सबूर्ण फल हमें प्राप्त होता है जो स्रावन मास में जो प्रदोसवरत पढ़ रहा है उसका भगवान संकर जी कृपा होने के कारण बहुत अधिक महत्व है और सनी और भोले संकर जी का आपस में जो उनकी कृपा सनी के उपर बनी रहती ह और सनी की गृपा भगतों के उपर बनी रहती है इसलिए इसका बहुत यदिक महत्तर और इसका सकारात्मक फल मिलता है